नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रेखा और आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में आप जान पाएंगे वट सावित्री व्रत की पूजन सामग्री, पूजा विधि, व्रत का महत्व, व्रत में क्या खाएं क्या ना खाएं, व्रत से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज की वीडियो में आप जान पाएंगे। अगर आप मेरी वीडियो पर, मेरे चैनल पर आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरा आप सबसे अनुरोध है वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिए। अगर आपको पसंद आए तो कृपा करके वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब का निशान है उस पर आप क्लिक करें। क्लिक के बाद तीन ऑप्शन आएंगे, ऑल पर आप सेट कर लें। अब मैं आपको बताऊंगी वट सावित्री व्रत का महत्व। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माता सावित्री अपने पति के प्राण यमराज से मुक्त करा के लेके आई थी इस दिन। इसी वजह से इस व्रत का विशेष महत्व है। इस व्रत में महिलाएं वट वृक्ष की और सत्यवान सावित्री की पूजा करती हैं। शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि इस दिन सावित्री वट वृक्ष में निवास करती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार वट वृक्ष में ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों देवताओं का वास होता है, जिसके कारण सुहागिनों को विशेष फल की प्राप्ति होती है। मान्यता के अनुसार वट सावित्री व्रत की कथा को सुनने मात्र से ही व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। इस व्रत से सुहागिन महिलाओं को अखंड सुहाग और संतान की प्राप्ति होती है। अब मैं आपको बताऊंगी वट सावित्री व्रत की पूजन सामग्री। आप चाहें तो इस सामग्री को कॉपी पेन लेकर नोट भी कर सकते हैं या फिर आप इस वीडियो में से स्क्रीनशॉट भी आप अपने पास रख सकते हैं, जिससे कि आपको व्रत वाले दिन पूजा करने में सुविधा होगी। वट सावित्री व्रत में सबसे पहले सत्यवान और सावित्री की अगर मूर्तियाँ आपके पास हैं तो आप वो ले लें, अगर नहीं हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप वट वृक्ष के नीचे भी उनका ध्यान करके सत्यवान और सावित्री का नाम लेके आप इस पूजा को संपन्न कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको भीगा हुआ चना आपको अवश्य लेना है। भीगे हुए चने के साथ आपके घर परिवार में जो रीति रिवाज है पकवान बनाने की, वो आप अवश्य बना लें। वैसे बारह बरगद के जो गुलर होते हैं वो बनाने का रिवाज है और बारह पूरी, इनमें आपको नमक बिल्कुल भी नहीं मिलाना है। आपको इस व्रत में जो भी शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण करना है वो बिना नमक का ही होना चाहिए। इसके साथ ही आप इस पूजा में एक बांस का पंखा जो लकड़ी से बना हुआ होता है वो आपको अवश्य लेना है। फल फूल जो भी मौसम के अनुसार आपको मिल जाए, धूप बत्ती और बरगद का पेड़, बरगद के पेड़ की आपको पूजा करनी है। अगर बरगद का पेड़ ना मिले तब आप बरगद की डाली लेकर भी इस पूजा को संपन्न कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको अक्षत लेना है, हल्दी, कुमकुम, सोलह श्रृंगार अगर आपको मिल जाते हैं तो अति उत्तम, या फिर आप पाँच या सात सुहाग की वस्तुएं आप अवश्य रखें। तांबे का एक लोटा जल से भरा हुआ आपको लेना है।
सिंदूर का इस व्रत में विशेष महत्व है। सिंदूर, महावर, मेहंदी ये आप अवश्य रखें, क्योंकि ये बायना निकाल कर भी आप अपनी सासू माँ को दे सकते हैं। इसके साथ ही आप साड़ी, ब्लाउज जो भी आपके सामर्थ्य हैं वो आप रख लें। पूजा में बिछाने के लिए लाल कपड़ा आप अवश्य ले लें। इसके साथ ही आप दान दक्षिणा भी इस पूजा में अवश्य रख लें। इसके साथ आप बड़ के पत्ते का बना हुआ गहना भी आप अवश्य रखें। बड़ के पत्ते को कच्चे सूत में या फिर कलावे में बांधकर गले में धारण करते हैं। अगर आप इस दिन कुछ दान भी करना चाहते हैं, खरबूजा और मौसम के अनुसार जो भी फल चला हुआ है और मीठे पकवान जैसे कि पूरी, गुलगुले, मीठा हलवा, खीर, इन चीज़ों का आप दान कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी वट सावित्री व्रत की पूजा विधि। जब भी आपका यह व्रत रहे, एक दिन पहले से आप कुछ नियमों का पालन अवश्य करें, तभी आपको आपके व्रत का जो उत्तम फल है वो मिल पाएगा। सबसे पहले मैं बात करूंगी, जिस दिन भी आपका व्रत है उससे एक दिन पहले सूर्य अस्त के बाद आपको तामसिक पदार्थों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है,
जैसे कि लहसुन, प्याज, मांस, मछली, अंडे, इन चीज़ों का आपको सेवन नहीं करना है।
सोने से पहले आपको अच्छे से अपने मुंह को साफ करके सोना है। अन्न का एक भी दाना आपके दांतों में लगा हुआ नहीं रहना चाहिए।
आप शादीशुदा हैं और पहली बार इस व्रत को कर रही हैं तो आपको ब्रह्मचर्य व्रत का पालन भी अवश्य करना चाहिए। और जिस दिन भी आपका व्रत रहे उस दिन सूर्योदय से पहले ही उठकर आपको स्नान कर लेना है। स्नान करने के बाद आप कोशिश करें कि लाल, पीले, हरे इनमें से किसी भी रंग का वस्त्र आप धारण कर सकती हैं। इसके साथ ही आपको व्रत का संकल्प अवश्य लेना है। सावित्री और सत्यवान की आपको पूजा करनी है। अगर आपके पास सत्यवान सावित्री की मूर्ति, प्रतिमा, फोटो कोई भी है तो आप पूजा घर पर कर लें। एक वट वृक्ष की डाली मंगाकर और सत्यवान सावित्री की आप प्रतिमा रखकर आप अपने घर पर चौकी लगाकर अच्छे से पहले गौरी गणेश का पूजन करें, उनको स्नान कराएं, वस्त्र रूप में बोली चढ़ाएं और जो भी फल फूल आपने पकवान बना के रखा हुआ है उन सभी चीज़ों से एक एक करके आप पूजन करें। इस पूजा में आपको खरबूजा अवश्य लेना है।
इस व्रत में वट वृक्ष की पूजा का विशेष महत्व है। अगर आप वट वृक्ष की पूजा करते हैं, परिक्रमा करते हैं कच्चे सूत की, आप 12, 21, 51, 108 अगर फेरी लगाते हैं।
वट वृक्ष में त्रिदेवों का वास बताया गया है। ब्रह्मा, विष्णु, महेश, ये तीनों देव वट वृक्ष में निवास करते हैं। अगर आप वट वृक्ष की पूजा करते हैं तो इन तीनों देवताओं का आशीर्वाद आपको मिलता है। आपको सबसे पहले वट वृक्ष में जल अर्पित करना है। अगर आपने कच्चा दूध मिला के रखा हुआ है पहले से ही तो आप कच्चा दूध अवश्य अर्पित करें। अगर नहीं है तो आप गंगा जल और शुद्ध जल से भी वट वृक्ष को सींच सकते हैं। इस तरह से जल देने के बाद आपको तिलक लगाना है। जो भी दीपक आप लेके जा रहे हैं वो दीपक लगाना है। फल फूल मिठाई जो भी आपने लिया हुआ है वो चढ़ा दें, कुछ दक्षिणा रख दें, फल फ्रूट चढ़ा दें। इसके बाद आपको कच्चे सूत से वट वृक्ष की 108 बार फेरी लगानी है।
आप अपने पति की दीर्घायु की, स्वस्थ जीवन की आप कामना करें। अगर आपको संतान सुख नहीं है तो आप संतान प्राप्ति की कामना भी आज के दिन कर सकती हैं। ऐसा करने से निश्चय ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। आज के दिन कथा सुनने का भी विशेष महत्व है। आप सत्यवान और सावित्री की कथा भी आप अवश्य सुनें। आप अपने घर में जितने भी आपसे बड़े हैं उनका पैर छूकर आप आशीर्वाद भी अवश्य लें। आज के दिन कुछ बायना भी निकाला जाता है। आपके घर परिवार में जैसी भी परंपरा है, जो भी आप पकवान बनाते हैं वो पकवान, एक साड़ी, ब्लाउज, कुछ श्रृंगार का सामान और दक्षिणा साड़ी पर रखकर आप अपनी सासू माँ को, जेठानी को या फिर किसी ब्राह्मणी को भी आप ये सभी सामग्री दान में दे सकते हैं। अगर आपने पहली बार व्रत किया है तो कोशिश करें कि आप यह व्रत अपने मायके से शुरू करें। लेकिन लॉकडाउन की वजह से अगर आप अपने मायके में नहीं जा सकते हैं तो कोशिश करें कि आप अपने ससुराल में जब भी यह व्रत करें तो आप अपने मायके से ही उस व्रत की पूजन सामग्री का जो पैसे लगते हैं वो आप मंगवा लें। ऐसा करने से आपको विशेष फल की प्राप्ति होती है। जब भी आप यह व्रत करते हैं तो व्रत में संकल्प लेना आप बिल्कुल भी ना भूलें।
यह व्रत ज्येष्ठ मास की अमावस्या तिथि को रखा जाता है और अब की बार यह तिथि कब शुरू हो रही है, कब समाप्त होगी, यह मुहूर्त भी आप नोट कर लें। 9 जून दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट बुधवार के दिन अमावस्या तिथि शुरू होगी और 10 जून गुरुवार के दिन शाम को चार बजकर बीस मिनट पर अमावस्या तिथि समाप्त हो जाएगी। पूजा का जो shubhmuhurat रहेगा वो सुबह पाँच बजकर बाईस मिनट से सात बजे तक आपका shubhmuhurat रहेगा। इसी बीच आपको पूजा कर लेनी है। राहु काल में आप पूजा भूल कर भी ना करें। अगर आपने आज के दिन व्रत किया है तो आप पहली बार से ही ऐसा संकल्प लें कि जो आप लाइफ टाइम तक उसे निभा सकें। अगर आप निर्जला व्रत रखते हैं तो आप निर्जला का ही संकल्प लें। फलाहार व्रत रखना चाहते हैं तो फलाहार का लें, या फिर एक समय मीठा अन्न खा के भी इस व्रत को किया जाता है। निर्जला व्रत करने का इसमें तभी तक का संकल्प होता है जब तक आप पूजा नहीं कर लेते हैं। तो ऐसा आप करके इस व्रत को संपन्न कर सकते हैं। आज के दिन किसी की निंदा ना करें, चुगली ना करें, बुराई ना करें, किसी की बद्दुआ तो आप भूल कर भी ना लें। अगर आप सामर्थ्यवान हैं तो पंडित जी को दान दक्षिणा आप अवश्य दें। व्रत वाले दिन आप जब भी पूजा करते हैं तो आपके बालों से पानी बिल्कुल भी नहीं टपकना चाहिए।
आज के दिन अपने पति के पैर छूकर उनको तिलक लगा के उनका भी आशीर्वाद आप अवश्य लें। व्रत का पारण जब भी आप करते हैं तो 12 भीगे हुए काले चने और बरगद के पेड़ की कोपल उनको निगल कर ही इस व्रत का पारण किया जाता है। इस तरह से इस व्रत को आप संपन्न करें। आशा करती हूँ यह वीडियो आप सबके लिए उपयोगी होगा। मिलती हूँ इस तरह की वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।